इस Current Affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 20 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथ ही आपको बता दें, इसमें आपको मंथली बैंकिंग अवेयरनेस की पीडीएफ भी प्रोवाइड कराई जाती है, साथ ही static gk की पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराई जाती है। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में राशन आपके ग्राम योजना की शुरुआत की है? बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश? सही आंसर होगा option D. So prime minister Narendra Modi launch the ration Aapke Gram scheme in Madhya Pradesh. तो राशन आपके ग्राम स्कीम लॉन्च की है मध्य प्रदेश में, साथ ही Madhya Pradesh sickle cell mission और इसी के साथ साथ 50 एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स, इनकी जो है आधारशिला इन्होंने रखी है। अच्छा, अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें, आपको जानना चाहिए यहाँ के सीएम शिवराज सिंह चौहान है, गवर्नर हैं मंगूभाई सी पटेल, कैपिटल है भोपाल। तो स्क्रीनशॉट हमने अपनी पीडीएफ से लिया है, जो मंथली पीडीएफ है। मैं आपको एक बार रिवाइज करा देता हूँ। ये मैंने आपको पहले भी बताया जब भी मध्य प्रदेश चर्चा में आया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। चलिए देख लेते हैं। Bandhavgarh national park, Kanha national park, Satpura national park, Sanjay national park, Madhav national park, Van Vihar national park, Panna national park, Pench national park, Pachmarhi biosphere reserve, Amarkantak biosphere reserve, Khajuraho group of monuments, great stupa of Sanchi, great stupa of Sanchi और ओमकारेश्वर डैम रिजर्वायर, ये सभी मध्य प्रदेश में है। खास करके नेशनल पार्क यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग काफ़ी फेमस है, उज्जैन में है और शिप्रा नदी के तट पर उज्जैन स्थित है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। साथ ही आपको जानना चाहिए देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट कई बार बैंक के एग्जाम में पूछा गया है कि कहाँ पर है, तो याद रखिए मध्य प्रदेश में है। साथ ही राजा भोज इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी यहीं पर है। भीमबेटका रॉक शेल्टर्स ये मध्य प्रदेश में है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, जो स्टेट पीसीएस टाइप के एग्जाम होते हैं या फिर आपके एसएससी के एग्जाम होते हैं कि भीमबेटका रॉक शेल्टर्स की डिस्कवरी किसने की थी। आंसर होगा डॉक्टर विष्णु वाकानकर। साथ ही यहाँ पर जो पौराणिक सिटी है मांडू, ये भी मध्य प्रदेश में है। साथ ही 750 मेगावाट का रेवा सोलर पावर प्लांट भी यहीं पर स्थित है। कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि रेवा सोलर पावर प्लांट कहाँ पर स्थित है, आंसर होगा मध्य प्रदेश। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर आप नोट डाउन कर लीजिएगा, यदि पीडीएफ वाले हैं तो उनको तो मिल ही जाएगा ये। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन का बयासीवां संस्करण किस स्थान पर आयोजित किया गया है? शिमला, नैनीताल, रानीखेत या फिर मसूरी? सही आंसर होगा option A. So the eighty second edition of the All India Presiding Officers Conference was held at Shimla, Himachal Pradesh. अच्छा, मसूरी की स्पेलिंग याद रखिएगा, ये स्पेलिंग होती है मसूरी की, ठीक है। और रानीखेत भी आपका उत्तराखंड में है। आगे बढ़ते हैं तो देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बयासीवीं All India Presiding Officers Conference को जो है इनोग्रेट किया है और एड्रेस भी किया है। ये शिमला में हुई है। आपको बता दें ये जो कॉन्फ्रेंस है ना, सबसे पहली बार भी 1921 में शिमला में ही हुई थी। तो अब जो है इसका सेंटेनियल ईयर मना रहे हैं, यानी कि सौ सर सौ वर्ष हो रहे हैं, शताब्दी वर्ष ईयर मनाया जा, मनाया जा रहा है, ठीक है। तो ये भी अब शिमला में ही मनाया गया है, तो याद रखेंगे शिमला में हुई है ये। निम्नलिखित में से किसने हाल ही में मॉल्टन मेटल नाम से एक ऑपरेशन शुरू किया? Intelligence bureau, border security force, research and analysis wing या फिर डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस। सही आंसर होगा option D. So Directorate of Revenue Intelligence has recently launched an operation code named Molten Metal. तो देखिए, जो डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस यानी डीआरआई, इसने मॉल्टन मेटल नाम से एक ऑपरेशन लॉन्च किया है। तो इसमें उन्हें कई सारे भारतीय हैं या फिर जो विदेशी हैं, इस तरह के लोग हैं जो कि स्मगलिंग में जो है शामिल रहे। किसकी स्मगलिंग में? गोल्ड की, सोने की स्मगलिंग में शामिल रहे, उनको यहाँ पर जो है आइडेंटिफाई किया गया है। तो ये लोग क्या करते हैं, गोल्ड को स्मगल करते हैं मशीनरी पार्ट्स में कन्वर्ट करके, या फिर उनको पिघला के, या फिर उनको बार या सिलेंडर की शेप दे के, जैसे आप देख पा रहे हैं। तो इसीलिए मॉल्टन मेटल इस तरह का ऑपरेशन यहाँ पर लॉन्च किया गया है डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस के द्वारा। भारत के वर्तमान प्रवर्तन निदेशालय के प्रमुख का नाम बताइए। ज्ञानवंत सिंह, सीमांचला दास, संजय कुमार मिश्रा या फिर सुबोध कुमार जायसवाल। सही आंसर है option C. So Sanjay Kumar Mishra is the India's current chief of enforcement directorate. तो क्यों ये क्वेश्चन लिया गया है? क्योंकि जो ये संजय कुमार मिश्रा हैं, इनका जो कार्यकाल है ये और एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। अब ये इस पद पर 18 नवंबर 2022 तक काबिज रहेंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हरियाणा के किस जिले में आदर्श गांव सुई का उद्घाटन किया है? बिहार, पंजाब, हरियाणा या फिर राजस्थान? माफ़ कीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ये क्वेश्चन फ्रेम करना चाह रहा था मैं कि किस स्टेट में, तो विच डिस्ट्रिक्ट लिखा गया है, ठीक है, किस किस स्टेट में आप इसको पढ़िएगा, मैं इसको करेक्ट कर दूंगा उसके बाद, किस स्टेट में, तो सही आंसर है हरियाणा।
तो देखिए हरियाणा में इसको रा, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इसका उद्घाटन किया है। इसके बारे में जानकारी लेंगे। तो देखिए प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने आदर्श ग्राम योजना, ये जो है हरियाणा के भिवानी में है सुई विलेज, तो यहाँ पर इसको इनोग्रेट किया है। तो आदर्श ग्राम है ये। देखिए इसमें कई तरह की फैसिलिटी हैं। ये जो एक जैसे स्मार्ट सिटी होता है ना, इसी तरह से स्मार्ट विलेज बनाया गया है। अच्छी ब्रॉडबैंड कनेक्शन है, अच्छी रोड्स हैं, ठीक है, और जो भी बेसिक कम्युनिटीज़ होती हैं वो उपलब्ध कराई जा रही हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा गांव यहाँ पर बनाया है, इसका नाम है सुई विलेज। बाकी क्वेश्चन के लिए मैं आपको बता दिया कि क्वेश्चन जो है उसमें स्टेट पूछा गया है, ठीक है, उसके लिए माफ़ कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। हरियाणा के बारे में आप जानेंगे कि यहाँ के गवर्नर हैं बंदारू दत्तात्रेय, चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर आप सभी जानते हैं, कैपिटल चंडीगढ़ है। हरियाणा के बारे में भी अगर हम थोड़ा सा स्ट्रेटेजी के जान लें तो यहाँ पर इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट कौन सी है, राखीगढ़ी और बीराना, और भी हैं, खास यही हैं। कौशल्या डैम यहाँ पर है, दमदमा लेक यहाँ पर है, ये पूछा जाता है आपके एग्जाम में। हथनी कुंड बैराज यहाँ पर है, बसाई वेटलैंड है यहाँ पर, ब्रह्मा सरोवर है, ब्लू बर्ड लेक यहाँ पर है, नहर सिंह स्टेडियम यहाँ पर है, ताऊ देवीलाल स्टेडियम यहाँ पर है। और सबसे इंपॉर्टेंट सुल्तानपुर नेशनल पार्क और कालेसर नेशनल पार्क, ये दो ही नेशनल पार्क हैं यहाँ पर, ठीक है। तो याद रखेंगे कालेसर नेशनल पार्क भी पूछ लिया जाता है, हरियाणा में है। अशोका भाटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पर, vulture conservation and breeding centre Pinjore, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही क्रोकोडाइल ब्रीडिंग सेंटर ये कुरुक्षेत्र में, और नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये तो आपको कई बार एग्जाम में देखने के लिए मिला होगा, जो कई बार एग्जाम दे चुके हैं, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन जरूर टकराया होगा कि नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, तो आंसर होगा करनाल, हरियाणा। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद यानी ई ए सी पी एम के अध्यक्ष विवेक देबरॉय का कहना है कि वित्त वर्ष 22 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत बढ़ने की संभावना है। सही आंसर होगा option D, India's GDP is likely to grow by 10% in fiscal year 22, says the Economic Advisory Council to the Prime Minister Chairman Bibek Debroy. तो देखिए विवेक देबरॉय काफ़ी जानी मानी हस्ती हैं, ठीक है, जो पी एम ई ए सी है इसके चेयरमैन हैं। तो यदि इन्होंने कोई बात कही है तो आप इसको भी एक तरह से मान के चलिए कि किसी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने ये बात कही है। तो देखिए इनकी बात का महत्व है, इसलिए क्वेश्चन बनाया गया है। तो इन्होंने कहा है कि जो 2021-22 यानी फिस्कल ईयर 22 जो है, फिस्कल ईयर 22, 2021-22, यहाँ पर जो भारत की जीडीपी है ये 10% रहने वाली है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। साथ ही इन्होंने कहा है कि जो 2022 टू 23 है यानी फिस्कल ईयर 23, इसमें 6 टू 7.5% रहने वाली है।
किस देश की गार्बाइन मुगुरुजा ने एस्टोनिया की एनेट कोंटेविट को हराकर अपनी पहली डब्ल्यूटीए फाइनल चैंपियनशिप जीती है? ऑप्शन है आपके सामने इटली, स्पेन, फ्रांस या फिर स्लोवाकिया। सही आंसर होगा option B. So Spain's Garbine Muguruza defeated Anett Kontaveit of Estonia to win her first WTA finals championship. तो यहाँ पर फ्रेंड्स टेनिस की बात हो रही है, तो देखिए स्पेन की हैं, आप ये याद रखेंगे। और इन्होंने अपना फर्स्ट डब्ल्यूटीए फाइनल्स टाइटल जीता है। किसे हराया? एस्टोनिया, एस्टोनिया की है ये एनेट कोंटावेट। मेक्सिको में हुई है चैंपियनशिप। और इसी के साथ स्पेन को भी अपना पहला डब्ल्यूटीए फाइनल्स टाइटल मिला है। तो इसका मतलब स्पेन ने, स्पेन का कोई खिलाड़ी आज तक ये टाइटल नहीं जीता था, डब्ल्यूटीए फाइनल टाइटल, ठीक है। तो अब जीत चुकी हैं गार्बाइन मुगुरुजा। बाकी अगर हम इसी में डबल्स की बात करें, डब्ल्यूटीए फाइनल्स डबल्स की बात करें तो बारबोरा जीती हैं और कैटरीना जीती हैं। अच्छा, यहाँ देख रहे हैं आप द फर्स्ट स्पेनियार्ड, तो जो स्पेन के लोग होते हैं उन्हें बोलते हैं स्पेनियार्ड। जैसे मुंबई के हैं मुंबई कर बोल देते हैं, दिल्ली के जो हैं उनको डेलिट्स बोल देते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से ये है स्पेनियार्ड, स्पेन के रहने वाले। फिलीपींस के जो होते हैं उन्हें फिलिपिनो बोल देते हैं। केंद्र ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के लिए एक नए राज्य सैनिक बोर्ड को मंजूरी दी है? लद्दाख, मणिपुर, उत्तराखंड या जम्मू एंड कश्मीर? सही आंसर होगा option A. So centre has approved a new राज्य सैनिक बोर्ड फॉर लद्दाख। तो देखिए लद्दाख में अब नया राज्य सैनिक बोर्ड बन जाएगा और इससे क्या होगा, जो लद्दाख एडमिनिस्ट्रेशन है और जो केंद्र की सरकार है इनके बीच काफ़ी अच्छा एक लिंक स्थापित होगा। बाकी हाल ही में हमने पढ़ा था कि जो हमारे रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह, इन्होंने एक रिनोवेटेड रेजांगला मेमोरियल इसको लद्दाख के चुशुल में जो है किया है और राष्ट्र को समर्पित किया है। निम्नलिखित में से किसे associated chambers of commerce and industry of India यानी एसोचैम द्वारा सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक घोषित किया गया? J and K Gramin bank, Arunachal Pradesh rural bank, Karnataka Vikas Gramin bank या फिर आंध्र प्रदेश ग्रामीण विकास बैंक। सही आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पर option C. So Karnataka Vikas Gramin bank was adjudged the best regional rural bank by the associated chambers of commerce and industry of India यानी कि एसोचैम। ठीक है, तो रीजनल रूरल बैंक कैटेगरी में इसको सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। बाकी आपको जानना चाहिए जो एक कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक है इसके चेयरमैन है पी गोपी कृष्ण। भारत में संयुक्त राष्ट्र के निवासी समन्वयक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर होगा option A. So Sombi Sharp has been appointed as the United Nations resident coordinator in India. अच्छा, जो इसमें सी ऑप्शन है ना, तो ये नाम आ रहा है याद, मैंने आपको कई बार बताया है और दो बार एग्जाम में मैंने दिखाया भी आपको स्क्रीनशॉट लेकर जो एग्जाम में आया था कि ये देखिए एग्जाम में आया, ठीक है। आइडेंटिफाई करो कौन है ये।
ये जब मैंने आपको पढ़ाया था, जब इनकी नियुक्ति हुई थी, तब भी मैंने आपको बताया था कि एग्जाम में आ सकता है, और ये आया भी, दो एग्जाम में आया, दोनों के मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी दिखाए थे। एक तो ये आया था आपका एग्जाम में, जो सी ऑप्शन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। एक तो आया था आपका इसमें जो ई पी एफ ओ का पेपर हुआ है, और एक उत्तराखंड का भी एक पेपर हुआ था, उसमें भी आया था, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना किस, ए, कौन है ये, फिर से रिवाइज हो जाएगा आपका। तो देखिए यूनाइटेड नेशंस के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुटरेस, इन्होंने जो है सोम्बी शार्प जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के हैं, इनको भारत में यूएन रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर जो है अप्रूव किया है। तो इससे क्या होगा, देखिए जो भारत में जैसे कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन चल रही है या फिर और कोई सिचुएशन है, तो उस पर यदि भारत कोई राय चाहता है, ठीक है, तो वो इन्हीं के थ्रू कह सकता है यूनाइटेड नेशंस में। तो ये जो है ना, जो यूनाइटेड नेशन रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर होते हैं, डायरेक्ट जो है यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल को रिपोर्ट करते हैं। कोई टीम आनी है यूनाइटेड नेशन से, मान लीजिए मेडिकल टीम आनी है, तो वो इनके अगुवाई में आएगी। आगे बढ़ते हैं। नवजात देखभाल सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? सही आंसर होगा option D. So newborn care week is celebrated from fifteenth to twenty first November. और इस बार 2021 में इसका थीम रहा है safety, quality and nurturing care, birth right of every newborn. Bharat का पहला मत्स्य पालन व्यवसाय उस्मायन केंद्र किस शहर में शुरू किया गया है? कोलकाता, मुंबई, चेन्नई या फिर गुरुग्राम? सही आंसर होगा option D. India's first fisheries business incubation centre has been launched in Gurugram. तो गुरुग्राम कहाँ है? हरियाणा में है। तो यहाँ पर जो है हमारे union minister of fisheries, animal husbandry and dairying Parshottam Rupala ने इसको लॉन्च किया है और इसका नाम क्या है? लिनेक NCDC fisheries business incubation centre. मैंने आपको कई बार बताया कि इंक्यूबेशन का मतलब क्या होता है, इंक्यूबेटर या फिर इंक्यूबेशन सेंटर, यानी कि जो इस फील्ड में काम करना चाहता है, मान लीजिए कोई स्टार्टअप अपना खोलना चाहता है तो उसको पूरा गाइड किया जाएगा, उसको हर एक फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी, उसको बोलते हैं इंक्यूबेशन सेंटर या फिर इंक्यूबेटर, जो किसी स्टार्टअप को ग्रो करने में मदद करें। उत्तर प्रदेश के पहले वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया है? नोएडा, झांसी, कानपुर या फिर गाजियाबाद? सही आंसर है option A. The first air pollution control tower of Uttar Pradesh has been inaugurated at Noida. तो नोएडा में क्या है, किसने किया? Union minister of heavy industries Mahendra Nath Pandey ने एयर पोल्यूशन कंट्रोल टावर इसको लॉन्च किया है नोएडा में। किसके द्वारा बनाया गया है ये? डेवलप किया गया है Bharat heavy electricals limited BHEL के द्वारा। विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह हर साल कब से कब तक मनाया जाता है? सही आंसर होगा option D. World anti microbial awareness week is celebrated every year from eighteen to twenty four November. और इस बार 2021 में इसका थीम रहा स्प्रेड अवेयरनेस स्टॉप रेजिस्टेंस।
Swiss brokerage firm UBS Securities ने 2021-22 के लिए भारत के वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि के अनुमान को पहले के अनुमानित 8.9% से संशोधित कर कितने प्रतिशत कर दिया है? सही आंसर होगा option C, the Swiss brokerage firm UBS Securities has revised India's real GDP growth projection for 2021-22 to 9.5% from 8.9% estimated earlier. तो पहले 8.9% इन्होंने बताया था सितंबर में, अब कह रहे हैं कि 9.5% रहने वाली है, जो करंट फिस्कल चल रहा है हमारा फिस्कल ईयर 22 इसमें। साथ ही उन्होंने कहा फिस्कल ईयर 23 में 7.7% और फिस्कल ईयर 24 में 6%। किस देश के महान क्रिकेटर ए बी डिविलियर्स ने खेल के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है? ये आप सभी जानते होंगे। सही आंसर होगा option C. So South Africa's legendary cricketer A B de Villiers has announced his retirement from all forms of the game. तो देखिए ए बी डिविलियर्स का नाम क्या है? अब्राहम बेंजामिन डिविलियर्स, ये इनका फुल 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 नेम है। तो इन्होंने जो है अब रिटायरमेंट लेने की घोषणा कर दी है। इनको मिस्टर 360 डिग्री भी बोलते हैं क्योंकि हर दिशा में शॉट लगा सकते थे आसानी से वो भी। तो देखिए इंटरनेशनल क्रिकेट से तो ये साल 2018 में ये अलविदा कह चुके हैं, लेकिन अब इन्होंने जो है आईपीएल और या फिर और भी ये डोमेस्टिक लीग खेलते थे ना, तो उससे भी इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। तो ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए आईपीएल में खेलते थे, तो अब यहाँ से इन्होंने संन्यास ले लिया। अच्छा, ये चीज़ आप याद रखिएगा, former South Africa skipper A B de Villiers hangs up his boots. ये वाला जो फ्रेंड्स पूरा ईडियम आप इसको कह सकते हैं, ये आपके एसएससी के एग्जाम में पूछा जाता है। एसएससी हो गया या फिर और भी कोई एग्जाम है, स्टेट के एग्जाम में जरूरी नहीं है कि एसएससी ही, जहाँ पर भी इंग्लिश पूछी जाती है ना, चाहे वो बैंक ही हो, वहाँ पर इस तरह के ईडियम्स पूछे जाते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Hang up one's boot, hang up one's boot का मतलब होता है कि जो है रिटायरमेंट किसी चीज़ से ले लेना, ठीक है, किसी चीज़ को फिर त्याग देना, खास करके बॉक्सिंग में यूज़ होता है जब बॉक्सर होते हैं, ठीक है, तो उसको बॉक्सर जो रिटायर ले लेते हैं वहाँ से शुरू हुआ था ये हैंग अप बूट्स, ठीक है। तो कोई भी क्रिकेटर हो आप इस वाले ईडियम को यूज़ करके बना सकते हैं। मान लीजिए किसी क्रिकेटर ने संन्यास ले लिया तो आप इसको लगा सकते हैं कि ही हैंग्ड अप हिज बूट्स। तो सीधा सीधा आंसर क्या होगा? टू रिटायर। सिनोनिम में क्या आ जाएगा? रिटायर। खैर इसमें पढ़ेंगे आगे। तो देखिए जो ए बी डिविलियर्स है ना, ये याद रखिएगा कि वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 50, सबसे तेज 100 और सबसे सबसे तेज 150 बनाने का रिकॉर्ड इनके पास है। साथ ही ये इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जिनका एवरेज जो है 50 से ऊपर है और स्ट्राइक रेट 100 से ऊपर का है। बाकी आपको जानना चाहिए इन्होंने टेस्ट डेब्यू अपना इंग्लैंड के खिलाफ किया था साल 2004 में, 114 टेस्ट इन्होंने खेले हैं। वनडे इंटरनेशनल इन्होंने अपना डेब्यू किया था 2005 में इंग्लैंड के खिलाफ, 228 वनडे मैच इन्होंने खेले हैं। साथ ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स इन्होंने 78 खेले हैं और साल 2006 में इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ डेब्यू किया था।
आगे बढ़ते हैं। The disruptor how Vishwanath Pratap Singh shook India, इस पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर होगा option D. So Debashish Mukherjee is the author of the book titled the disruptor how Vishwanath Pratap Singh shook India. ठीक है, तो देखिए इन्होंने पुस्तक लिखी है। आपको बता दें जो ये विश्वनाथ प्रताप सिंह यानी वीपी सिंह, आपने कई बार सुना होगा, वीपी सिंह की सरकार इस तरह से सुना होगा। तो जो वीपी सिंह थे ये eighth prime minister of India रहे हैं 1989 से 1919 तक, 1990 तक, 1990 तक। और ये इकलौते ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं जो कि पहले जमींदार भी रह चुके। साथ ही आपको जानना चाहिए इन्हीं के कार्य का, इन्हीं के कार्यकाल में जो मंडल कमीशन रिपोर्ट थी इंडिया की बैकवर्ड कास्ट से संबंधित, वो इम्प्लीमेंट की गई थी। नोवी कपाड़िया, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल के प्रसिद्ध कमेंटेटर थे? बॉक्सिंग, हॉकी, क्रिकेट या फिर फुटबॉल? सही आंसर होगा option D. So Novi Kapadia who passed away recently was a well known commentator of football. तो देखिए फुटबॉल के काफ़ी जाने माने ये कमेंटेटर थे और दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर भी थे। तो 67 ईयर की एज में इनकी जो है डेथ हो गई है। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Name the governor and CM of Sikkim. So governor is Ganga Prasad and Sikkim is Prem Singh Tamang या फिर पीएस गोले भी इनको बोलते हैं। Which state celebrates Chapchar Kut festival? Answer is Mizoram. Who has been appointed as Secretary General of the Rajya Sabha? सही आंसर है Pramod Chandra Modi. The norovirus infection has been reported in which state? Answer is Kerala. Crew 3 mission consisting Indian origin NASA astronaut Raja Chari as its mission commander was operated by which space agency? Answer is SpaceX and NASA. So आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में फ्रेंड्स पार्टिसिपेट करते रहा कीजिए, अच्छा लगता है हमें भी देखकर। अगर हम आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस की बात करें तो चलिए शुरुआत करते हैं। Who is the first lady of India? ये आपको बताना है, इजी सा क्वेश्चन है, ठीक है। हालांकि ऑफिशियल डेजिग्नेशन नहीं है हमारे भारत में, हम ऐसे इस तरह से यूज़ नहीं करते हैं, पर फिर भी बताइएगा who is the first lady of India. Name the governor and CM of Manipur. Which state celebrates Saga Dawa festival? ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा जाता है ये वाला फेस्टिवल। इससे पहले वाला भी इंपॉर्टेंट था जो प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चन का मैंने आपको बताया, और ये वाला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सागा दवा फेस्टिवल कौन सा स्टेट सेलिब्रेट करता है, जरूर बताइएगा। Taiwan recently opened a representation office in which country? ये आपको बताना इंपॉर्टेंट है क्योंकि चाइना अलाउ नहीं करता है किसी भी कंट्री को कि ताइवान का ऑफिस या फिर ताइवान से रिलेशन ऑफिशियली रखे जाएं, ठीक है, वरना चाइना के गुस्से का शिकार होना पड़ता है, ऐसा चाइना कहता है।
Which Indian state has decided to give rations only to those who are fully vaccinated? तो पांचों क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ या फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को जरूर शेयर करें। आज का सेशन आपको हमारा कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.